आज मैं तैयार कर रही हूँ मछली की अंडा भुर्जी और ये बेहद टेस्टी होती है। इस तरह जब आप तैयार करेंगे, खुद ही कहेंगे, हेलो एवरीवन, आप सभी को आशा IDEAL COOKING में स्वागत है। तो चले रेसिपी शुरू करती हूँ। यहाँ पर देखिए, मछली के अंडा ले लिया, ये बॉयल मछली के अंडा है, 400 ग्राम अंडा है। उसके साथ ये दो टमाटर और बिना तीखा वाला मिर्च ले लिया, एक हरी मिर्च ले लिया, प्याज ले लिया और उसके साथ अदरक लहसुन। तो पानी उबलने के लिए रखी, उसमें हल्दी और नमक डाल दिया। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। तो देखिए पानी की उबाल आ गई और यहाँ पर डाल देंगे ये मछली की अंडा। तो इसे हम बॉईल कर ले लेंगे। तो 50% पका लेना है हमें और 50% बाद में पकाएँगे। तो इसी तरह हल्दी और नमक वाला पानी में जब आप बॉईल कर ले लेंगे, बॉईल करने के बाद इसके जो स्मेल होती है वो बिल्कुल भी नहीं रहती और बहुत ही स्वादिष्ट ये अंडा कारी बनके तैयार होती है, यानी अंडा भुर्जी बनके तैयार होती है। और यहाँ पर देखिए जो अदरक लहसुन प्याज इसे हम सील रही हूँ तो इसकी छिलका उतार कर ले लिया। और यहाँ पर ये भी बॉईल हो रहा है बहुत ही अच्छी तरह से, इसे पलट देंगे ताकि ये दूसरी साइड में भी बहुत ही अच्छी तरह से पके। तो सिर्फ हमें 50% ही पका लेना है, तो पूरा हम नहीं पकाएँगे, इसकी स्मेल जो है वो सिर्फ दूर करना है। तो गैस बंद कर दिया और उसे पानी में ही वैसे ही रखी। और यहाँ पर हम सारे सब्जी को काट लेंगे, टमाटर मिर्च को काट लिया इसी तरह देखिए। और इसके बाद हरी मिर्च प्याज सभी को हम काट लिया इसी तरह। और मोटा साइज़ का अदरक लहसुन टमाटर प्याज थोड़ा सा यहाँ पर काट लिया, इसे हम पीस लेंगे। तो बहुत ही अच्छी तरह से इसका भी देखिए स्मूथ पेस्ट तैयार कर ले लिया और इसे एक साइड में रखेंगे। और अंडा को हम हल्दी वाला पानी से निकाल लिया और इसे ठंडा होने के लिए रखी यहाँ पर। तो गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे ताकि कढ़ाई भी अच्छी तरह से गर्म हो जाए। और यहाँ पर अंडे को हम मैश कर रही हूँ, बहुत ही अच्छी तरह से अंडे को हमें मैश कर लेना है। तो देखिए अंडा मैश करने के बाद इस तरह से बने, तो आपको नज़दीक से दिखा दिया। देखिए इस तरह से बने और इसे भी एक साइड में रख देती हूँ। और उसके बाद कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। तो एक चम्मच भरकर हमने तेल डाल दिया और तेल गर्म हो जाने पर प्याज डाल दिया। प्याज को बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज भूनने के बाद हरी मिर्च थोड़ा सा डाल दिया और थोड़ा हरी मिर्च बचा लिया, बाद में हम डाल देंगे। तो बहुत ही अच्छी तरह से इसे भूनना है। तो देखिए इसके कलर भी थोड़ा चेंज हो गई। मैंने बहुत ही अच्छी तरह से भून लिया। भूनने के बाद अदरक लहसुन प्याज टमाटर की जो पेस्ट कर लिया था उसी में से आधा डाल दिया और आधा मैंने रख दिया, बाद में किसी दूसरे रेसिपी में हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टमाटर और जो बिना तीखा वाला मिर्च है, इसे डाल दिया। बहुत ही अच्छी तरह से इसे भी भून लेंगे। भूनने के बाद स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ और धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। मिर्च में बिल्कुल भी तीखा नहीं है, इसलिए लाल मिर्च पाउडर भी थोड़ा सा डाल दिया। तो आपकी टेस्ट के अनुसार आप मिर्च डालिए। तो भुनने के बाद थोड़ा सा पानी डालकर इसे कवर कर पकने के लिए मैंने छोड़ दिया। रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल में पहली बार आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और सब्सक्राइब कर मेरे चैनल के साथ ही रहिए। यही आप सभी से मेरे हम्बल रिक्वेस्ट है। तो थोड़ी देर पकने के बाद देखिए मसाला इस तरह से बने तो बहुत ही अच्छी तरह से मसाला को हमें भुनाई कर लेना है, तब भी ये मछली की अंडा भुर्जी ये बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो पानी डाल दिया, पानी डालने के बाद बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर ले लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने मिक्स कर लिया और बहुत ही अच्छी तरह से उबाल भी आ रही तो उबाल आ गई। अब हम क्या करेंगे, जो मछली है, मछली के अंडे है, इन मछली के अंडे को सारे डाल देंगे। तो डाल देने के बाद बहुत ही अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। तो मिक्स करने के बाद इसे कवर कर देंगे और थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो थोड़ी देर पकने के बाद देखिए इस तरह से बने और इसे बहुत ही अच्छी तरह से अलट पलट कर हमें इसी तरह से मिक्स कर देना है। तो जितनी अच्छी तरह से ये मिक्स होंगे, एक समान कर इसे अलट पलट कर देंगे, उतनी ये स्वादिष्ट बनेंगे। तो स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, पहले भी डाल दिया मसाला के लिए, अब अंडे के लिए डाल दिया और भुना कुटा हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ, ये फ्लेवर के लिए है। तो मांस मछली में ज़रूर भुना कुटा जीरा पाउडर लास्ट में डालिए, ये भी हरी मिर्च भी फ्लेवर के लिए हमने डाल दिया। इस इसका भी बहुत ही स्वाद आती है मछली में या मछली के अंडे में। अब मैं थोड़ा सा सरसों की तेल डाल रही हूँ, ये भी फ्लेवर के लिए ज़रूर डालिए। तो इन सारे चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर ले लेंगे और बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे कवर कर पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम में हम पका लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छी तरह से दानेदार बन के तैयार हो। तो पाँच मिनट बाद देखिए ये इस तरह से बने तो बहुत ही खिला खिला परफेक्ट बनेंगे ये। और भी हमें बुनाई करना है बहुत ही अच्छी तरह से। तो ये खिला खिला बन गई, देखते रहिए, और भी परफेक्ट बनेंगे, और भी खिला खिला बनेंगे। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब मछली की अंडा की भुर्जी बन के तैयार होती है। तो आप ज़रूर एक बार इसी तरह ये अंडा भुर्जी बनाकर देखिए। तो इसी तरह आप बनाकर गर्मा गर्म रोटी पराठा के साथ भी खा सकती हो और दाल चावल के साथ भी खा सकती हो। तो मैंने इसे डिश आउट कर रही हूँ। तो देखिए दिखने में कितना लाजवाब लग रही है। तो आप ज़रूर एक बार इसी तरह तैयार कीजिए। तो फिर मिलेंगे इसी तरह के इजी इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और वीडियो।